सबी को प्यार बरा नमस्कार इंपीडियल एग्रो क्लासेस के ओनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है बेंगन इसके उपनाम अगरती में बात करूं तो उपनाम इसको हम बोलते हैं गॉ अबरजीन के नाम से भी जाना जाता है ठीक है तो आज बेंगन के बारे में हम विश्तत अध्यन करेंगे और देखेंगे किस-किस प्रकार के questions exam में पूछी जाते हैं उन्हीं सभी questions का समावेश में इसमें किया है तो पूरी class attend करिएगा medium सी class है एक ना ज्यादा छोटी है न कि देखने को मिलेगी ना उतनी किसी सबची में देखने को नहीं मिलेगी ठीक है क्योंकि इसमें दोड़न होता है गॉल्बन होता है हरा होता है सफेद में होता है बिटी चलता है और विदेशित में बैंग लेकिन मोस्त निनमें पूछे चाते हैं जो competition्राम होते हैं अग बार बार इस प्रकार के questions पूछे जाते हैं तो पूरी class attend करनी है आपको अगर new student हो तो चैनल सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर लिजी ताकि आगे आने वाले notification आपको मिलती रहे और इस चीज का ध्यान रहे कि 25 तारिक को 25 जून 2020 ठीक सुबह साड़े 11 बजे हमारा टेस्ट चालू होगा तो उस टेस्ट का अगर आप हिस्सा बनना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी उसका लिंक आपको आज नहीं तो कल प्रोवाइड करवा दिये जाएगा ठीक है तो चली शुरू करते हैं आज का रोमांचत सफर देखिए बिल्कुल बैसिक से चलें तन और डी हैं हमारा सोलेनम ब्रिंजल क्या होगा इसका जवाब बताई जल्दी से बिंगन का वानस्पतिक नाम होगा उप्शन नूबर जिस ने जवाब दिये हैं बिल्कुल सई जबाब हैं बेंगन का वनद स्पतिक नाम क्या हो जाएगा बेंगन का वनद्थलिक नाम होगा सोलेनम मिलोंजना और नाम से जाना जाता है traiket अगला सवाल देखिक양 क्या है différence हैमआरा वैंगन को किस उपfill नाम जाता है मैंने बताया कि उपनाम वाले क् evolves बार बार पूछंग कह रहें कि अब जवाब आपको देना है dragging को किस उपनाम से जाना जाता है गोल्डन एपल एग प्लांट आबरजीन या उप्रोक सभी क्या होगा इसका जवाब जिसने इसका जवाब दिया है उप्रोक सभी बिल्कुत सही जवाब है बेंगन को किस नाम से जाना जाता है बेंगन को जाना जाता है golden apple एक plant और अबरजीन तीनो नामों से जाना जाता है ध्यान रखना बेंगन के उपनाम कोन से हो जाएंगी golden apple एक plant और अबरजीन ठीक है नेक्स क्रेशन देखी क्या है अगला स्वाब है हमारा बेंगन किस school का पादप है क्वेशन के पुछा क्या है बेंगन कि स्कुल का पादप है जवाब दीजिए बेंगन कि स्कुल का पादप है जवाब क्या होगा देखिए जिसने आपने जवाब दिया है बेंगन का मानसपतिक नाम बोलते हैं तब भी आपने देखा होगा कि नाम आता है आपको और जो फालसा है उसका क्या हो जाएगा ठीक है ध्यान रखना इंपोर्टेंट हैं अगला सवाल देखी क्या है बेंगन का उत्पतिस्थान माना जाता है बेंगन का उत्पतिस्थान सबसे पहले इसको कहा देखा गया था यह इसका ओरीजिन प्लेस क्या होगा बेंगन का उत्पतिस्थान ओप्शन नमबर ए है मारा भारत बी है मारा ची की है जापान और डैहीज़ूमादीका बिचारत खरदुन चंव माना जाता है भारत, भारत देश को बेंगन का उत्पति स्तान माना जाता है अगला सावाल देखी क्या है? next question है हमारा बेंगन किस प्रकार की जल्वाइू का पोदा है बेंगन की जल्वाइू पूछी गई है यहाँ पर climate पूछा गया है बेंगन का बताना है आपको बेंगन किस प्रकार की जलवायू का पोदा है climate क्या होगा इसका तो option number A है हमारा थंडी जलवायू B है हमारा गर्म जलवायू C है हमारा बरफिली और D है हमारा कोई नहीं बताए जल्दी से बेंगन किस प्रकार की जलवायू का पोदा है ठंडी का है गर्म का है बर्फिली का है कोई नहीं क्या होगा इसका जवाब बेंगन किस प्रकार की जलवायू का पोदा है ठंडी गर्म बर्फिली कोई नहीं बेंगन की व्रदी के लिए उप्यूक्त तापमान क्या है बेंगन की जो पोदे की व्रदी होती है उसके लिए उप्यूक्त तापमान पूचा गया है टेंप्रेचर पूचा गया है ओप्टिमम टेंप्रेचर क्या होता है उप्यूक्त तापमान को इंगलिश में ओप्टिमम अब जवाब दीए क्या होगा बेंगन की वर्दी के लिए उप्यूक्त तापमान क्या होगा 15-20 डिग्री 15-20 डिग्री celsius क्या होगा इसका जवाब कि देखिए जिसने इसका जवाब option number d बाला दिया है 20-35 डिग्री celsius बिल्कुल साइब है जो बेंगन के पोदों की वर्दी के लिए उप्यूक्त तापमान माना जाता है वह तापमान माना जाता है 20-25 celsius कितना होगा 20-25 डिग्री celsius temperature बिल्कुल suitable रहता है और इस temperature पर बेंगन के पोदे की जो growth होती है वो भी अच्छी होती है और इसके अंदर जो फल्फूल होते हैं फल्फूल लगते हैं वह भी बहुत अच्छी संख्या में या अच्छी मात्रा में लगते हैं और उत्पादन भी हमें अच्छा प्राप्त होता है ठीक है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं देखी की कारां होता है जवाब देना है बेंगन का बेंगणी रंग होता है और देखिए अब आप को पीलें प्रिवर्थित हो स SARो dal होता है तो जैसे ही देनता है पकने के बाद अगर आपको उसके भीज रखने हिं तो तोड़नस को तो नहीं है उसको वहीं छोड़ दिया जाता है tv दिर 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 पकना क्लाग हो इस ने सकशन्राज़ कोरा लाएगा तो इसका सबria सब्साइब गया है जैसकी जबाब सब्सक्राइब होती है कभी आप खाके देखोगे बेंगन को तो हलका सा आपको कड़वा लगेगा और वो कड़वा क्यूं लगता है कौन सा जब कच्ची अवस्ता में रहेगा तब ज्यादा कड़वा लगेगा और जब पक जाता है बना ली जाती है उसकी सब्जी तो उसके बाद में इन फिर कोई नहीं बेंगन कड़वाहाट एंट शायन लोसे दीन या फिर कोई नहीं बताईए ची से जिसने इसका जबाब का इंचермाब सी वाला सोलो से इन बिल्कुल सभ्थ है बेंगन कड़वाहाट का कारण सोलो से लाया गया है किसको माना गया है सोलो सेडिन को माना गया है और इस सोलो सेडिन का जो दूसरा नाम होता है वह होता है ग्लाइको एलकेलोइड क्या होता है ग्लाइको एलकेलोइड तो यहां पर ध्यान रखने वाली बात यह है बच्चो ध्यान से सुनिए अगर आपको option में सोलो सेड तो पर टिक करना है आपको ध्यान रखना अगला सवाल देखी क्या है next question है मारा कि सफेद बेंगन का उप्योग किस रोग में होता है यो भी होता है और बेंगनी भी होता है ठीक है तो सफेद बेंगन का उप्योग किस रोग में होता है उप्चन नमबर ए है हमारा हर्दे रोग में बी है हमारा मदुमें रोग में C है हमारा शे रोग में और D है हमारा TB में या Tuberculosis TB की फुल फर्म Tuberculosis होती है बताईए सफेद बेंगन का उप्योग किस रोग में होता है सफेद बेंगन का उप्योग बताना है option number A है हमारा हर्दे रोग B है हमारा मदुमे रोग C है हमारा शे रोग और D है हमारा टिब बताइए जली से सफेध बेंगन का सफेध बेंगन का जिसने अप्शन जवाब दिया है मदुमे रोग बिल्कुल सभी जवाब है जो मदुमे रोगी होते हैं उनको सफेध बेंगन खिलाया जाता है सफेद बेंगन में कुछ ऐसे तद्व पाये जाते हैं जो मदुमें में मदुमें रोगियों के लिए उप्युक्त माने जाते हैं अच्छे माने जाते हैं इसमें कुछ वीशेश प्रकार के एलकिलोइट्स पाये जाते हैं जो मदुमें रोगियों के लिए उप्युक्त माने जाते हैं किस प्रकार से वो अंदर जाते हैं और अंदर जाने के बाद में रक्त के अंदर शर्प्रा की मात्रा को कम करते हैं इसलिए क्या करते हैं सफेद बेंगन उनको खिलाया जाता है ठीक है अगला सवाद देखी क्या ह नेक्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स् कि जिसने जवाब दिया है देखी जो सरस होता है उसको English में हम بेरी कोता है तो बेंगन के फलकर्क प्रकार क्या हो जाएगा बेंगन के फलका हो जाएगा सबस्टिया अब दोगहार को पता हुगा कि जो आम का फलका पत्फर को क्या ही स्ट्रांक केते हैं उसी प्रकार से जो फ्रुट टाइप है वैंगो का उसको श्ट्रांग के नाम से भी जाना याता है ध्यान रखना अगर लिखना चाते हो तो लिख लो stone के नाम से जाना जाता है है अगला सवाल देखी क्या है next question है हमारा है बेंगन की 20 दर प्रती हेक्टर देखिए एक तो बेंगन की और एक टमाटर की और एक बिंडी यह तीन भी और एक चोठी और एक मिर्ची की यह चार बीमिर्ची की तो ठेक ले रखा है बीचु का भिंडी का ठीका ले रखा है इसने जेट वाले ने और यह जो टमाटर और बेंगन है यह गुम-गुम के अब बेंगन की बीच दर परती हेक्टर बताने है आपको क्या होगी बताए जल्दी से बीच दर परती हेक्टर क्या होगी जिसने इसका जवाब दिया है देखिए जो बेंगन की 600-3 क्रम में रखे जाएगे सब्जball के जार तो क्यूंकि 저희가 होते हैं और जिनके बड़े होते हैं उनकी जू मातरा रखते हैं वह किलोग्राम में रखते हैं जैसे घ्र किलोग्राम के संटिंग जैसे मिर्च्स है तो थोड़ा सा ही बड़ा होता है इसलिए उसकी जो बीज़दर होती है वो लगबग 1.5 किलोग्राम के सम्टिंग होती है ठीक है समझ में आगे बिल्कुल और देखो एक चीज और पता देता हूं बहुत से जो स्टुडेंट है नहीं उनको पता नहीं है कि एक हेक्टर में कितना एक हेक्टर में जो एक हेक्टर में जो एरिया एयरिया होता है 10,000 म स्कुआयर होता है 10,000 म अगर उसको समझ में आ गया बिल्कुल एक्टारे है अगर उसको बिगा आपको नई बात कियान्य क मीली है तो चेनल खे सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मुझे पता चले कौन को नए स्टुडेंट आए हैं और वीडियो को लाइक करना और खतम होने के बाद में यह जरूर लिखके जाना कि सर वीडियो कैसी लगे आपको यह क्लास कैसी लगे आपको ठीक है अगला सवाल देखिए क्या है नेक्स उसको क्या करते तरों सीधा उगा देते हैं क्लाइमेट रहता है जब हम मं इसको उगाते हैं तो उस समय को climate इतना घ्लाइमेट नहीं होता और समय समय और में पर बरसात भी आती है और इसके अलावा क्या होता है कि जो फोदे होते हैं जो बूर земsehen होती है प्रतिकूल परिष्टितिया होती है उनको सेहन कर सकते हैं लेकिन जो हमारी सब्जिय होती है और जिनके बीच छोटे हैं उनको हमेशे क्या किया जाता है सब्जीm में रखा जाता है और नर्सरी में उगाया जाता है अब यह क्यों करते हैं देखिए इसके पीचे का कारण बताता हूं मैं आपको एक तो भी छोटा होता है ठीक है तो उसको क्या करते हैं नर्सरी में रखते हैं नर्सरी में पहले छोटे भी जोगों उगाते हैं फिर उसको ब लबत सारे और लाबडाया करते हैं कुछ सब्धियों को पहले नरसरी में उगाया जाता है फिर उसके बार में उसको सिधा खेत कर दीया जाता है अब एक amazing bonus tip और देता हूँ आपको भिंडी की कभी भी पोज नहीं लगाई जाती है ध्यान रखना भिंडी की कभी भी पोज नहीं लगाई जाती है उसको तो सीधा ही transplant या सीधा ही उसकी sowing की जाती है इसका जो answer होगा कि बेंगन की एक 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 तर रहे तो नर्सरी कितनी रखी जाती है तो उसका आंशर होगा 250 वर्ग कितना होगा 250 वर्ग मीटर इसका आंसर हो जाएगा ठीक है अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं next question क्या है हमारा देखिए अगला सवाल है हमारा बेंगन की एक हेक्टर में सामान्य किस्मों से उपज होती है अब यहां पर ध्यान देने वाले चीज क्या है यहां पर पूचा सामान्य किस्मों से उपज आपको संकर का नहीं बताना आपको सामान्य का ही बताना है और एक हेक्टर में बेंगन से सामान्य किस्मों से कितनी उपज प्राप्त होगी तो option number A है हमारा 200 कुटल B हमारा 600 कुटल C है हमारा 750 कुटल और D है हमारा 1000 कुटल अब बताए जल्दी से बेंगन की एक हेक्टर में सामान्य किस्मों से उपज कितनी होती है बताना है आपको जिसने इसका जवाब दिया है देखिए जो उपज की बात आती है तो जिसने इसका जवाब दिया है डाइसो कुटल बिलक next question है हमारा कि बेंगन की एक हेक्टर में संकर किस्मों से उपज क्योंकि वहाँ पर तो क्रेशन ऐसे पूछा जाएगा या तो आपको तो ध्यान रखना पड़ेगा ना तो इसी लिए मैंने दोनों क्रेशन को इंक्रूट किया है अब बताईए जल्दी से इसका जवाब क्या होगा संकर किस्मों से उपज कितनी प्राप्त होगी हमें बेंगन की एक हेक्टर में संकर किस्मों से उपज होती है डाइसो कुरिंटल छस्टो कुरिंटल सासो पचास कुरिंटल या एक हजार कुरिंटल क्या ह होगा इसका जवाब देखिए जिसने इसका जवाब दिया है उप्षिन अमबर बी वाला 600 कुंटल बहुत ही अच्छी तयारी है बच्चों आपकी सब की तो 600 कुंटल प्रती हेक्टर इसकी उपज होती है बेंगन की एक हेक्टर में संकर किस्मों से उपज कितनी होगी बेंग की कौन से किसम हरे फल वाली है उप्षिन अमबर ए है हमारा देखिए यह बहुत ही इंपोर्टेंट क्रिशन है मैंने जब क्लास स्टार्ट हुई थी तो मैंने बताया था कि बेंगन हरा भी होता है बेंगन सफेद भी होता है बेंगन नीला भी होता है बेंगन पीला कब हो और जो बीटी बेंगन है वो सबका वेरियस टाइब बताया था मैंने अगर आप नहीं नहीं जुड़े हैं कोई दिक्कत नहीं जैसे ही क्लास कतम हो जाती है आप आगे वाला सेग्मेंट देख सकते हो ठीक है तो बेंगन की कौन सी किस्म हरे फल वाली है ग्रीन फ्रूट या ग्रीन कलर फ्रूट जिसने जवाब दिया है उप्शन नमबर सी वाला बिलकूँ सही जवाब है जो बेंगन की किस्म है अरका शिरीश और अरका कुस्माकर ये दोनों ही किस्में हरे फल वाली है यहां पर सफेद फल वाली लिखना था तो ध्यान रखना यहां पर सफेद यहां पर सफेद रिखना यहां पर सफेद है यहाँ पर सफेद फल वाली पूछना चाहरा हूँ बेंगन की कौन सी किस्म सफेद फल वाली है यहाँ पर सफेद है ध्यान रखो यहाँ पर सफेद है सफेद फल वाली पूछा है उप्चिन नबर A है मारा अरका निदी B है मारा ब्लेक ब्यूटी C है मारा NDB 20 और D है मारा उस जवाब आपके हातों में हैं बताइए क्या होगा इसका जवाब बेंगन की कौन सी किस्म हरे फल वाली मानी जाती है सफेद फल वाली मानी जाती है जवाब देना है देखिए यहां पर हरे नहीं है मिस्प्रिंट हो गया है हरे नहीं है सफेद है तो जवाब दीजिए क्या वॉइट होते हैं सफेद कलर के जो बेंगन होते हैं वो एंडीवी 20 किस्म के या एंडीवी 20 वेराइटी के होते हैं इस देट क्लियर चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगला सवाल क्या है हमारा देखिया बहुत ही important चीज है ध्यान से देख लीजी इसको एक बार इसको ध्यान से देख लीजी कि ये जो slide है ये कहना क्या चारी है देखिए सुनिए इसको ये क्या कहना चारी है देखिए ये कहना चारी है कि जो अरका बिंदू किस्म है वो किसकी है प्याज की है और जो पूसा बिंदू किस्म हो जाएगी बैंगन की हो जाएगी अब पूसा अनमोल किसकी है पूसा अनमोल है बैंगन की और हिसार अनमोल किसकी है टमाटर की अब देखें यह मैंने क्यों इंक्लूड करता हूं नहीं क्योंकि जो सब्गियों की जो किसमें ना उसमें variation बहुत ज़्यादा है मतलब मिलती जुलती कि इसमें बहुत ज़्यादा है variation नहीं जो similarity है वो बहुत ज़्यादा है अब देखिए यहां पर बिंदू-बिंदू तो बिंदू-बिंदू से आप आप अरका बिंदू पढ़के जाओगे वहाँ पर पूसा बिंदू पूछेगा और आप प्याद पर टिक कर दोगे आप पूसा अनमोल पढ़के जाओगे वहाँ पर हिसार अनमोल पूछेगा आप बेंगन पर टिक कर दोगे इसलिए देखिए यहाँ पर सारे फंडे क्लियर करवाए जाते हैं और इस online platform का जो नाम है वो नाम है imperial agro classes ठीक है नए student जल्दी से subscribe करके bell icon को प्रेस कर लीजिए ताकि सारी classes के notification आपको मिलती रहे शाम को भी biology की हमारी धमाकेदार class होती है रोजाना ठीक 8 बजे तो उसका हिस्चा भी आप बन सकते हो अगला सवाल देखे क्या है अब next question है हमारा बेंगन की कौन सी किस्म विल्ट प्रतिरोधी है बताना है आपको विल्ट प्रतिरोधी किस्म कौन सी होगी option number A है हमारा पूसा अनुपम, B है हमारा black beauty, C है हमारा बहुत ही important question है और ये बार बार पूछा जाता है क्यों पूछा जाता है क्योंकि इसमें ये रोग बहुत ज्यादा लगता है option number A है हमारा पूसा अनुपम, B है हमारा black beauty, C है हमारा अनुपम, D है हमारा पूसा क्रांती तो बेंगन की कौन सी किस्म विल्ट प्रतिरोधी है बताईए जल्दी से बेंगन की कौन सी किस्म विल्ट प्रतिरोधी होगी जिसने इसका जवाब दिया है पूसा अनुपम, बिल्कूत सही जवाब है जो पूसा अनुपाम वेराइटी होती है वो जीवानो विल्ट प्रतिरोधी होती है किसकी प्रतिरोधी होती है जीवानो विल्ट रोग उसमें नहीं लगता है देखी एक तो होता है प्रतिरोधी एक होता है समेधनशील प्रतिरोधी का मतलब है कि ये उस किस्म को या ये उस रोग को सहन कर सकती है अगर यहाँ पर समयधनशील होता इसका मतलब यह होता कि ये रोग उस किस्म में अधिक लगेगा और उसको वो बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकती है ठीक है समझ में आ गया तो परतिरोधी और समयतन सील समझ में आ गया होगा आपको ठीक है अब अगला सवाल देखते हैं क्या है next question देखें हमारा क्या है बेंगन की कौन सी किसम सबसे अधिक उपस देने वाली है तो इसका जो answer होगा वो answer इसका क्या होगा इसका जो देखी सबसे अधिक उपस प्राप्त होती है वो प्राप्त होती है अरका नमनीद से किस से प्राप्त होती है अरका नमनीद से प्राप्त होती है ध्यान से सुन लीजी कुछन को वापस से बेंगन की कौन सी किस्म सबसे अधिक उपज देने वाली है सबसे अधिक उपज देने वाली पूछा गया है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सी वाला आंसर हो जाएगा अरका नमली सबसे अधिक उपस देती है और अभी जीवाणू रोधी के लिए बताया था मैंने जीवाणू विल्ट प्रत्रोधी किस्म कौन सी हो जाएगी पूसा अनुपम जीवाणू विल्ट प्रत्रोधी किस्म हो जाएगी ध्यान रखना question बहुत कुछ सीख के जाओगे यहां से ठीक है तो पूरी क्लास अटेंट करनी है आपको ठीक है तो बेंगन की कौन सी किस्म सबसे अधिक लंबे फल वाली है तो option number A है मारा पूसा अनुपम B है मारा black beauty C है मारा अरका नमनीत D है मारा पूसा क्रांती अब जवाब आपको दे जो डी वाला option है पंत समराट उसमें सबसे लंबे फल होते हैं पंत समराट जो डी वाला option है पंत समराट उसमें सबसे लंबे फल होते हैं किसमे होंगे पंत समराट में सबसे लंबे फल होंगे ध्यान रखना question पूछा गया है पीछे कि सबसे लंबे बेंगन वाली किस्म कौ लम्रवाली होती है और यह सवाल है यह सवाल ये-े कूछ pense दोहजार में आया हुआ है कि भ Fi Storm को पूछा गया है कि कौन सी किस्म गोल्वाली होगी कि बैंगन होता है उसमें जो स्वूरां होटी उती है एक तो जो बेंगन होता है वो लंबा बेंगन होता है और एक जो बेंगन होता है वो गोल बेंगन होता है तो दो वेरालिटीज होती है तो यहां पर पूछा गया है कि बेंगन की कौन सी किस्म गोल फल वाली होगी ठीक है समद में आगे आपको पंत रितूराज किस्म कौन सी होगी गोलफल वाली होगी ध्यान रखना ये question important है वापस से सुन लीजी पंत रितूराज किस्म गोलफल वाली होगी ठीक है अगला सवाल देखी क्या है next question है हमारा बेंगन की फसल का खरपतवार है ये भी आता है question बहुत बार बेंगन की फसल का खरपतवार माना जाता है जवाब देना है आपको बेंगन की फसल का खरपतवार कौन सा होगा option number A है हमारा औरो बेंग की बी हमारा आगया सी हमारा A और B दोनो और D हमारा कोई नहीं अब बताना है आपको बेंगन की फसल का खरपतवार कौन स कि किखिए और ऑगिया की हो तरी कि कि बा eleven की बावा जरबने की में खोता है उसको हम हम हिंदी में आ byा के नाम से जानते हैं और इज्वाइया के लिखा वा वहा hello जरूरी नहीं कि औरोबेंग की लिखावा आवा हिंदी में आग्या भी लिखावा आ सकता है तो आपको औरोबेंग की और आग्या दोनों को बात वह रहे फिर तो आरहम से आप कोलिग जाओगे चश्मा लगा के बॉलउट पर कर आगला सवाल है नान का चोटी पती रोग किसे होता है रिफ Corn tekn का चोटी पती रोग को माइकोप्लाजमा, B है मारा एमेलोज, C है मारा A और B दोनो, D है मारा कोई नहीं आप जवाब देना है бेंगन का छोटी पति रोग किसे होगा बेंगन का छोटी पति रोग किसे होगा LITTLE LIV और ब्रिंजल किसे होगा, बताईए जल्दी से क्या होगा इसका जवाब लेटल लीव किस से होगा देखे जिसले इसका जवाब यह है option number c वाला ए और बी दोनों बिल्कुल सभी जवाब है बेंगन का जो छोटी पती रोग होता है वो छोटी पती रोग mycoplasma और mlos दोनों के करण होता है देखे जो mycoplasma है उसको हम English में या उसका जो दूसरा नाम है उसको हम बोलते हैं mlos क्या बोलते हैं mlos के नाम से भी जाना जाता है और इसका एक और नाम है जिसको हम phytoplasma के नाम से भी जानते हैं माइको प्लाजमा एम एल ओज और फाइटो प्लाजमा तीनों एक ही नाम हैं ठीके फंडे यहां पर सारे क्लियर करवाए जाएगे आपके अगला सवाल देखी क्या है नेक्स्ट है बेंगन का चोटी पती दोग कोन पहलाता है भाई अब माइको प्लाजमा तो खुद पेरों स बादया है दो यहां प्लाजमा और भी और प्लाजमा फैसिक से कॉनसें रोग फैलने के यहां पर इसका प्सप्र होगा लेफ और पन्फुद्का ए और बी दोनों और option number D है, हमारा कोई नहीं अब जवाब दीजिए, क्या होगा इसका जवाब लीफ ओफर नीज़ुबका ए और बी दोनों option number D है, हमारा कोई नहीं बेaysगन का छोटी पत्ती रोग किस से होगा जिसने इसका जवाब दिया है option number C वाला A और B दोनों बिल्कुल सभी जवाब है बेंगन का छोटी पती रोग किसे होता है बेंगन का छोटी पती रोग होता है leaf offer और panhudka दोनों से जो leaf offer होता है उसको हिंदी में panhudka के नाम से जाना जाता है अब मैं हर बार आपको terminology क्यों बताता हूँ Hindi medium वाले student देखिए अब उसने option दिया panhudka panhudka आपको पता है कोई इकत नहीं है बहुत अच्छी बात है लेकिन उसने panhudka option में दिया ही नहीं उसने तो option में दे दिया leaf offer तो फिर आप करोगे क्या उत समय इसलिए कहता हूँ कि terminology को strong करो पढ़ते रहो English के words भी ठीक है एक न एक question इस प्रकार का जरूर आएगा एक और दो question इस प्रकार के जरूर आएंगे ठीक है तो बेंगन का चोटी पती रोग बता दिया मैंने leaf offer या सब्सक्राइब करता हूँ ताकि आप पूरी क्लास को अटेंड कर सके और आपको ज्यादा से ज्यादा फाइदा मिल सके तो मेंगन का चोटी पती रोग का नियंतरन किया गया था किया जाता है बताना है आपको जिसने option भी जवाब गया है टेट्रा साइक्लीन बिल्कू सही जवाब है देखिए जो टेट्रा साइक्लीन नाम की दवाई होती है वो एक विशेश प्रकार की एंटिबायोटिक होती है क्या होती है एक विशेश प्रकार की एंटिबायोटिक होती है तो मेंगन का चोटी पता रोग का नियंतरन होगा नियंतरन किया जाएगा वो किया ज यह पूचा गया है सवाल अब देखिए बहुत ही important question है कि वहाँ पर question especially question वहाँ पर ऐसे पूचा जाता है कि formopsis रोग का संबंद या formopsis disease का संबंद किस फसल से है या किस सब्जी से है तो formopsis mostly होता है वह सिर्फ और सिर्फ बेंगन के अंदर ही होता है लगभी 99% sure हम माँ जवाब दीजिए बेंगन का फॉमोपसिस रोग किसके द्वारा होगा बेंगन का फॉमोपसिस रोग किसके द्वारा होगा बताइए जल्दी से देखिए इसको और किस नाम से जानते हैं इसको फॉमोपसिस ब्लाइट के नाम से जाना जाता है ठीक है और इसको फॉमोप से इसका रोग से जी अगला सवाल देखी क्या है नेंक्स ऌते इंपोर्टन केश्ञ इसके ढेंस बार बार पूछा जोता है सबसे ज्यादा ग्रीन-ःच में जाने वाली पूछ सकता है पॉलिहाउस और ग्रीन-ःच में लगा जाता बस इतना ही अंतर होता है और जो poly house होता है उसके अंदर जो climate को control करने के लिए तो फेसिलिटी होती है वो थोड़ी जदा डवलब होती है और थोड़ा मेहंगा होता है पोली house ठीक है और जो सब्से ज़्यादा green house में हुगाई जवाए जाने वाली फसल जिसने इसका जवाब ये है option number A आशे क्वाला खीरा बिल्कुल सफ़ाई जवाब है सब्से जज्यादा green house में उगाई जाने जवाब देना है ठीक है और mostly जो टमाटर को उगाते हैं वो बेल वाली जो टमाटर होती है देखें टमाटर में भी बहुत सारी वेराइटी होती है तो जो बेल वाली होती है जो स्क्रीपर्स होती है उसको उगाया जाता है ठीक है क्योंकि उसमें उत्पादन अधिक प्राप् हैं वह बहुत बार पूछा चाहा है इस सवाल बताना है आपको बेंगन का हनिकारक क्या होगा और भलाइट या उप्रोक्त सभी बताये क्या होगा इसका जवाब बेंगन का हनिकारक रोग जिसने इसका जवाब गिया है मूल ग्रंती सूत्र कमी बिल्कुत सही जवाब है जो मूल ग्रंती सूत्र कमी है वो इसका हनिकारक रोग गए लेकिन लेकिन क्या है जो मूल ग्रंती सूत्र कमी होता है वो जड़ों में लगता है इसका एक जो कवक होता है उसका भी नाम बताऊंगा भी इसका जो कवक होता है मुखी रूप से वो कवक नहीं उसको हम सूत्रक्रमी की नाम से जानते हैं उस सूत्रक्रमी का नाम होता है Melloidogynes species Melloidogynes species का जो सूत्रक्रमी होता है वो सबसे ज़्यादा Melloidogynes species का जो सूत्रक्रमी होता है वो सबसे ज़्यादा क्या करता है बेंगन में रोग पहलाता है उसकी जड़ो को संक्रमित कर देता है एक चीज और बता दो आपको तो जो सूत्रक्रमी होंगे वो जड़ो को संक्रमित करेंगे जो सूत्रक्रमी होंगे वो मिट्टी के अंदर रहते हैं और वो जड़ो को संक्रमित करते हैं किसको संक्रमित करते हैं जड़ो को संक्रमित करते हैं अगला सवाल देखी क्या है next question देखी अब question लगब कंप्लीट ह हो गए हैं अब सिर्फ और सिर्फ दो स्लाइट्स बची है और यह स्लाइट्स बहुत ही इंपोर्टेंट है तो यह आपको मैं बताऊंगा अभी इससे पहले में यह कहना चाहता हूं कि अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिए पुराने हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो यह थी में बात और क्लास खतम होने के बाद में जरूर से बताना कि आपको क्लास कैसी लगी कमेंट करके जा चालिश ही क्वेस्टन आपके होंगे अगरी कल्चर के तो ऊणनलाइन टेस होगा जिसको पता नहीं है ऑलनाइन टेस्ट कैसी देना है वो मुझे मे अगर आप देखना चाते हैं अभको समय पर तो आज की लिए बस इतना ही करेंगे, अब देखिए क्वेस्टन आगे बता देता हूँ मैं आपको आप देखी बेंगन की किसमें है कुछ जो मैंने पीछे नहीं पड़ाई थी तो वो देख लीजिए कौन-कौन सी है एक तो है पूसा उपकार फिर है पूसा अंकूर फिर है पूसा भहरव फिर है फ्लोरीडा मार्केट बहुत बार पूछी जाती ही वेराइटी फ् लोग इसको पत्ता गोवी की कर जाते हैं फूल गोवी की आजाते हैं तो वह नहीं होगा इस सुब्सके मैं कहां हने सब्सक्राइब प्र उसके बाद में फूसा और फिर उसलाइड बूशा पर्पल राउंड घा फिर इसकी खास किसमे थी बता दिया है मैंने ये उसकी कुछ खास किसमें थी अब देखिए अगली जो है वो स्लाइट इसमें लगबग चार-पात क्वेशन हैं इंपोटेंट है ध्यान से देखना इसको अगर आप इसका स्क्रिंशोट लेना है ले लिजी मैं आपको पांस सेकंड का समय देता हूं स्क्रिंशोट लेना चाते हो तो ले सकते हो ले लिजी स्क्रिंशोट देखिए सारे ही क्वेशन इंपोटेंट है बहुत मदद करेंगे आपकी जो नए स्टुडेंट है कोई दिक्कत नहीं है आप हमारी पीछी वाली वीडियो दे सकते हैं पूरी वीडियो देखोगे तो आप बहुत कुछ सीखोगे लेकिन आप आगे करकर के देखोगे तो फिर उसका कोई मतलब नहीं है जब पढ़ाई ही करनी है आपको तो फिर सब कुछ त्याक के पढ़ाई कीजिए ठीक है ले लिया अब इसका ले लेना मैं समझा रहा हूं समझाते समझाते आप ले लेना ठीक है अप्धार देखी यह गूण combos निट्ट का फल का प्रकाट दो बेरी होता है रियोदक को प्रकार होता है वह प्रकार और को फसका होता है घितने पोदे लगए जा सकते हैं, पूछा जाए तो एक हेक्टर में बेंगन के 47,000 से 50,000 कोदे लगाए जा सकते हैं ठीक है ध्यान रपना इस चीच का अगला सवाल देखी क्या है मैं नेच्स पूच्शन हैं में में चार परकार के पूछबाते हैं देखे अब बेंगन के exploding कि मिडियमस फूर्ण ज़ूब सब्सटाइल। इस निशर क्या होते हैं उनका कोई मतलब नहीं है क्योंकि उन नहीं होते हैं लेकिन जो सबसे जाधा होता है और इन दोनों में भी जो long style वाले हैं उसमें सबसे ज़्यादा फलन होता है ठीक है देखे बेंगन में चार प्रकार के पुछ पाते हैं अब यहां पर दिया गया है बेंगन में सबसे अधिक 80 प्रतिशत long style फूल आते हैं कौन से फूल आएंगे सबसे अधिक 80 प्रतिशत long style फ तो सभी को पता है लेकिन extra कौन पढ़ा रहा है आपको जो extra पढ़ा रहा है उसी से पढ़ गया ठीक है फिर इसके बाद में next क्या है पकने के बाद बेंगन का रंग नीले से पीला हो जाता है यह मैंने बता दिया था बेंगन का रंग होता है वो कैसा हो जाता है बेंगन का आपको पसंद आई और आपको क्लास पसंद आई तो फ्लीज वीडियो को लाइक करना चैनल्प्रॉइब करना बेल आइकन को प्रेस करना और आगे आने वाली क्लास का हिस्सा बनना ठीक है शाम को ठीक मिलेंगे 8.5 बजे बायोलोजी की धन्यवाद